राहुल गांधी नीट पर बात करते हैं, अग्निवीर पर बात करते हैं, महिला के केवल मणिपुर में है, बंगाल की संदेशखाली में महिला नहीं है, दिनाजपुर में महिला नहीं है। और दूसरी बात, आपने भाटी जी अभी कहा कि हिंदू होने पर गर्व है, लेकिन रहमानी जी, भाटी जी और तिवारी जी, सनातन पर जब कोई कीड़ा मकोड़ा बोलता है तो दर्द नहीं होता है।
हम कभी नहीं बोलते, हम हर धर्म का सम्मान करते हैं, हर जाति का सम्मान करते हैं।
मैं चाहता हूँ राहुल गांधी जी सदन में आकर के उन्होंने जीसस की फोटो दिखाते हुए कहा कि जीसस ने एक बात कही थी, अगर कोई एक गाल पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, लेकिन हमें किताबों में पढ़ाया गया और यह कहा जाता है कि महात्मा गांधी जी ने अहिंसा परमो धर्म का कहते हुए यह कहा था कि कोई एक गाल आगे पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। तो राहुल गांधी जी सदन के अंदर झूठ बोल रहे थे या महात्मा गांधी जी झूठे थे?
राहुल गांधी जी की जीत उसी समय हो गई, जनता का दिल उसने उन्होंने जीत लिया जब राहुल गांधी जी के भाषण में आदरणीय प्रधानमंत्री जी खड़े हो गए।
Hello guys, welcome back to influencer fan army. तो कैसे हैं आप लोग? तो आप सबका स्वागत है नए debate सेशन में। तो बिना किसी देरी करते हैं debate को शुरू।
राहुल गांधी ने जो बोला, मैं बोलता हूं, राहुल गांधी ने बोला जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटे हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, आप हिंदू हो ही नहीं, उसमें हिंदुत्व का ही नहीं था। अगर इस परिभाषा से भी आते हैं, इस परिभाषा से भी आते हैं तो राहुल गांधी ने हिंदुत्व की बात नहीं करी, हिंदू की बात करी।
दो वाक्य, दो वाक्य। जो राहुल गांधी ने जो भाषा जो होती है, भाषा में संकेत भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। भाषा केवल शब्दों से ही व्यक्त नहीं होती, कई बार शब्द का अर्थ अलग होता है लेकिन संकेत दूसरा अर्थ दे देता है।
अच्छा।
राहुल गांधी इशारा करके कह रहे थे कि ये जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो बीजेपी और आरएसएस के हिंदुओं के लिए कह रहे थे। ये लोगों को हिंसक बनाने का प्रयास सारे नहीं, शपथ अब शपथ का जो पूछ रहे हैं, सत्य और निष्ठा के बिना ईश्वर का क्या महत्व है?
तो बोलते थे, हिंदू को जरूरत थी। हिंदू और बीजेपी आरएसएस
जहां सत्य और निष्ठा में तो ईश्वर अपना आप है। आप बिना सत्य के ईश्वर को मानते हैं जब सत्य और निष्ठा है तो ईश्वर कहां लग रहा है?
भैया, यही चक्कर तो ईश्वर की शपथ
सत्यप्रकाश जी की बारी है। सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश जी, राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो मोदी जी समझ गए।
बदल गया ईमान?
राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो sudhanshu trivedi समझ रहे हैं। राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो चिराग पासवान, जेडीयू के कई नेता ललन सिंह समझ रहे हैं। वो कह ही नहीं, कहा ही नहीं था उन्होंने।
ये सिर्फ राहुल जी के समर्थक पार्टियों को सिर्फ समझ में आ रहा है कि नहीं नहीं राहुल जी वो नहीं कह रहे थे, राहुल जी कुछ और कह रहे थे। इस देश का बच्चा बच्चा समझ चुका है कि राहुल जी आखिर कह क्या रहे थे, और राहुल जी भी समझ रहे थे कि वो कह क्या रहे थे, चूंकि वो फंस गए कह के, तो अब वो बहाने बना रहे हैं।
बस ये बात है।
अब देखिए क्या है कि राहुल गांधी जी की राजनीति जिस धुरी पर टिकी हुई है और जिस फ्रस्ट्रेशन पर टिकी हुई है कि तीन बार नकार दिए गए हैं, तो वो विपक्ष के नेता के हैसियत के तौर पर कोई कोई चित्र ला करके हिंदू धर्म को अलग अलग ढंग से वो बता भी रहे कि हिंदू डरता नहीं। आखिर वो ये भी बताने की कोशिश कर रहे हैं किसी धार्मिक ग्रुप को कि आपको कोई डराने की कोशिश कर रहा है, जबकि बात ऐसी बिल्कुल नहीं है। संविधानवाद है देश में, तो राहुल गांधी उस समय संविधानवाद कहां भूल गए जब वो हिंदू को पूरे हिंसक बताने लगे। मेरा मानना है कि राहुल गांधी जी को इस बात के लिए सार्वजनिक रूप में माफी मांगनी पड़ेगी।
जी।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
राहुल गांधी जी की जीत उसी समय हो गई, जनता का दिल उसने उन्होंने जीत लिया जब राहुल गांधी जी के भाषण में आदरणीय प्रधानमंत्री जी खड़े हो गए और राजनाथ सिंह जी खड़े हो गए, शिवराज सिंह जी खड़े हो गए, आदरणीय अमित शाह जी खड़े हो गए।
ओके sudhanshu trivedi, चलिए यही राहुल गांधी जी की जीत है। ओके ठीक है, सुधा, ओके
इसका मतलब है।
ये गर्व का विषय है कि राहुल गांधी जब इस देश की संविधान के पीलर पर हमला कर रहे थे, इस देश की संविधान की मूल भावना पर हमला कर रहे थे, इस देश की संस्कृति पर हमला कर रहे थे, तो क्या इस देश का प्रधानमंत्री सदन में चुपचाप कुर्सी पे बैठा रहता? क्या इस देश का गृह मंत्री चुपचाप कुर्सी पे बैठा रहता? वो खड़े होकर के उसको चुनौती दी कि आपने गलत बात करी है और गलत को गलत कहना सत्ता पक्ष की जिम्मेदारी है।
ठीक है, okay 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 okay.
ये तो ऐसा दिल जीतने की बात कही कि मैच में कोई बॉलर ने गलत बॉल फेंक दी, अंपायर ने टोका, नो बॉल है, कहा देखो अंपायर को बोलना पड़ गया इसलिए मैं, मैं जीत गया। उस ढंग की आप बात करने का प्रयास कर रहे हैं।
आपका सवाल क्या है, पॉइंट क्या है, सवाल क्या है?
जी जी अमीश जी प्लीज माइक मत हटाइएगा, दो सवाल है।
हाँ हाँ
भाटी जी, रहमानी साहब और तिवारी जी।
जी जी जी।
राहुल गांधी नीट पर बात करते हैं, अग्निवीर पर बात करते हैं, महिला क्या केवल मणिपुर में है? बंगाल की संदेश खाली में महिला नहीं है, दिनाजपुर में महिला नहीं है। और दूसरी बात, आपने भाटी जी अभी कहा कि हिंदू होने पर गर्व है, लेकिन रहमानी जी, भाटी जी और तिवारी जी, सनातन पर जब कोई कीड़ा मकोड़ा बोलता है तो दर्द नहीं होता है, एच आई वी एड्स बोलता है तो दर्द नहीं होता है, तब हम देखते हैं कि विपक्षियों का मुंह जो है सिल जाता है। इसीलिए आपने कहा कि इंडिया को कोई क्यों नहीं सुनता है, इसीलिए नहीं सुनता है क्योंकि कीड़ा मकोड़ा बताने के बाद भी आप लोगों का मुंह सुई धागा से सिला रहता है।
Okay ओके ओके ओके
हाँ भाई आगे स्वाद।
Rajkumar Bhati, Rajkumar Bhati जवाब।
आपके, आपके सवाल का एक सीधा जवाब तो ये है कि हम कभी नहीं बोलते। हम हर धर्म का सम्मान करते हैं, हर जाति का सम्मान करते हैं।
अच्छा।
चल झूठा।
जो बोलते हैं वो गलत बोलते हैं, हम उसका समर्थक नहीं है। किसी धर्म के खिलाफ, किसी जाति के खिलाफ टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। दूसरे, इसका स, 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 जो सत्यता है वो ये है कि कुछ कट्टर हिंदू कट्टर मुसलमान हैं दोनों तरफ, वरना ज्यादा तादाद में इंसान हैं दोनों तरफ।
जी।
दोनों तरफ कुछ खराब लोग हैं, उनका बहिष्कार होना चाहिए, उनकी निंदा होनी चाहिए।
जी जी जी।
अच्छा, कट्टर हिंदू दोनों तरफ हैं। ये दागिस्तान में जाके जो चर्चों पे हमला हो गया वहां भी कट्टर हिंदू हैं,
जी।
आप करो गुमराह, आप, आपका काम घुमाने का, आप घुमाओ।
हैं? वहां भी अरे गुमराह क्या है भैया?
मैंने जो बात कहनी थी मैंने कह दी।
श्रीलंका में चर्च पे हमला हो रहा है वहां भी हिंदू है, हमास में जाके हमला हो रहा है वहां भी हिंदुओं की वजह से हो रहा है, बर्मा में रोहिंग्या वाले में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, सुनिए बोस्निया हर्जेगोविना में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, बेल्जियम में हिंदुओं की वजह से हो रहा है।
आप अपने यहाँ की बात कर ले।
अरे देवानंद साहब।
सर नमस्कार, आपका काफी टाइम के बाद।
जी जी जी। अच्छा, ये काफी टाइम के बाद आप आए। अरे सर देवानंद हमारे स्टूडियो में आए हैं बड़े टाइम बाद।
सर मैं, मैं कहना चाहता हूँ कांग्रेस के उससे सवाल है मेरा अपना कि देखिए जितना भ्रम उतनी सियासत।
अच्छा देवानंद। जी हाँ हाँ
एक विपक्ष का जो नेता था राहुल गांधी जी, वो विपक्ष दल, सर मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि आने वाले टाइम में पता नहीं ना कि पहले ही बार पहले ही दिन सदन में भ्रमित कर दिया उन्होंने लोगों को।
नेता है, नेता था नहीं, नेता है जी जी
भ्रमित किया गया अग्निवीर से लेके आपके लेके अपना जितने भी जो थे हमारे, अ, मुद्दे थे उन्होंने गिने थे और सबने सत्ताधारी ने उसको रोका टोका।
मुद्दे।
उसके बाद भी पूरे 140 करोड़ को भ्रमित करके इतना झूठ बोल दिया गया कि आज भी लोग भ्रमित हैं और मैं भी भ्रमित हूँ सर, मैं भी भ्रमित हूँ।
जी। अच्छा मैं भ्रमित हूं। अब mrityunjay tiwari बताइए, भ्रमित है ये? अब इन्होंने वैसे चश्मा भी डाला हुआ है काला, हो सकता है इन्हें सब धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा हो।
उनके नहीं, उनके उन उनके बातों पर क्या जवाब दिया जाए? देखिए, वो जो कह रहे हैं आप भी समझ रहे हैं, जनता भी सब देख रही है, समझ रही है।
अरे जवाब दीजिए महाराज।
हम जवाब दे रहे हैं कि राहुल गांधी जी ने देश के नौजवानों, किसानों, माताओं, बहनों के सवाल उठाए, छात्रों, नौजवानों के सवाल। इसका जवाब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ढाई घंटे के अपने भाषणों में नहीं दे पाए, संतुष्ट नहीं कर पाए सदन को।
सुना था। अच्छा ठीक है, ओके।
यह सवाल उठा, अहम सवाल है।
sudhanshu, sudhanshu जी, प्रधानमंत्री संतुष्ट नहीं कर पाए हैं,
मैं बता रहा हूं, ईमानदारी में तो बात बताऊं, भ्रम में देश की जनता नहीं, भ्रम में ये दोनों हैं। देखिए, कांग्रेस का जो राइज हुआ है वो उन्हीं राज्यों में उन्होंने शानदार सफलता हासिल की जहां सहयोगियों के कंधे के ऊपर चढ़े हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा परजीवी है। उत्तर प्रदेश में 9.3% वोट पाके 6 सीटें पाई हैं उन्होंने।
आपका राजस्थान में आप कैसे गिर गए फिर?
अब सर आप अपने टर्न पे बोले, आप अपने टर्न पे बोले, मैं बता रहा हूं,
ए, राजस्थान में आप कैसे गिर गए?
पर राजस्थान, राजस्थान में आपका नंबर कम आया है।
मैं आपसे जिम्मेदारी कह रहा हूं, जिन राज्यों में भाजपा और कांग्रेस का सीधा मुकाबला था, एक में भी कांग्रेस भाजपा से ज्यादा सीटें नहीं जीत पाई है।
वहां तो कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने थी।
मगर जहां सबसे ज्यादा सीटें जीती हैं, केरल में मुस्लिम लीग के दम पे, महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी के दम पे। और एक फैक्ट आपको बताऊं, आपको पता है कि इस चुनाव में सबसे बड़े अंतर से कौन जीता है, कौन सी लोकसभा जीती गई है, किसी को पता है?
पता है,
बताइए कौन सी?
धुबरी, धुबरी
हाँ, धुबरी। कितने से? दस लाख पच्चीस हजार से कांग्रेस के रकीबुल हसन जीते हैं।
दस लाख ग्यारह।
और असम में ये वो इलाका जिसके लिए मिनी बांग्लादेश कहा जाता है, जिसमें सबसे ज्यादा डेमोग्राफिक चेंज आया है, और बदरुद्दीन अजमल चुनाव हार गए। एआईयूडीएफ की कीमत पे आगे बढ़े, तेलंगाना राष्ट्र समिति की कीमत पे तेलंगाना में आगे बढ़े, जेडीएस की कीमत पर ये आगे बढ़े कर्नाटक में। अब सोच लीजिए आरजेडी और सपा का क्या होने वाला है।
कितना कितना डराएंगे भाई।
भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोगों ने अंग्रेजों से ट्यूशन लेके एक बात बहुत अच्छी तरह सीखी कि डिवाइड एंड रूल, भाई उसी वो इनका रहता है।
अब लड़के जीती उसमें बीजेपी कहां थी? आ,
अब ये अखिलेश यादव राहुल गांधी के बीच में भी दो फाड़ कर रहे हैं। ये जातियों के नाम पे, पार्टियों के नाम पे, धर्म के नाम पे, भाषा के नाम पे, क्षेत्रवाद के नाम पे डिवाइड करते रहते हैं लोगों को।
तो ममता, ममता बनर्जी ने क्यों बोला कि नेता प्रतिपक्ष जब, ये जब पूरा जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का मामला आया, उन्होंने बोला हमसे तो पूछा ही नहीं गया किसी से। ममता बनर्जी की पार्टी की ऑफिशियल लाइन थी सर, ये बीजेपी ने तो नहीं बोला होगा उनको बोलने के लिए।
देखिए, मैं ऐसे हवा में नहीं बोल रहा हूं, सुनिए एक लाइन बोल दूं, राजीव गांधी जी,
और बार बार और बार बार एक प्रश्न आता है कि बैसाखी की सरकार है, एक सेकंड एक सेकंड, बैसाखी की सरकार है, बैसाखी की सरकार है, नजर आप पे चली जाती है, आप पर और टीडीपी पर।
हम चुनाव पूर्व के गठबंधन है तो फिर वैसाखी की सरकार कैसे हुई? दो सौ बिरानवे सीट जनता ने जनादेश दिया उस गठबंधन को, संविधान सम्मत उस गठबंधन के पास जनादेश है, उसने सरकार बनाया। राष्ट्रीय कार्यकारिणी जदयू ने पारित कर दिया प्रस्ताव कि अब जीवन भर एनडीए में ही बने रहेंगे जब तक ये पार्टी है। दूसरा एक सवाल है कि ये भाटी जी कह रहे थे कि पांच साल ऐसा चलेगा कि जो राहुल गांधी हरकत कर रहे हैं संसद में, तो चुनाव में झूठ बोल करके तो आप निकल सकते हैं, निन्यानवे पे निपट, निपटा देगी जनता, संसद में झूठ बोलकर नहीं निकलेंगे। पांच छह झूठ बोला है और सारे झूठ को मीडिया ने भी बेनकाब किया और देश की जनता भी समझती है।
जी जी जी, ओके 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 रहमानी साहब।
रहमानी साहब, आप क्यों उम्मीद भरी नजरों से देख रहे हैं उनको?
देखिए मैं, मैं इनको उम्मीद भरी नजरों से इसलिए देख रहा हूं कि 2025 के बाद ये जीवन भर की बात जीवन भर रहेगी या नहीं रहेगी, अभी ये भी नहीं कह पाएंगे, मैं भी नहीं कह पाऊंगा, sudhanshu जी भी नहीं कह पाएंगे।
वो तो कह रहे हैं वैसे।
लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं इस देश के, इस देश के लोगों से, हमको बड़ी खुशी है कि सरकार एनडीए की बनी है और इंडिया की नहीं बनी।
सरकार का पांच साल जीवन होता है।
और उसका कारण यह है कि अगर इंडिया की सरकार बन गई होती तो एक साल से ज्यादा चल नहीं सकती थी। sudhanshu जी जिस तरफ इशारा कर रहे हैं ये बड़का छुटका में, उससे साफ जा-, जाहिर हो रहा है एक साल चल नहीं सकती थी।
अरे क्या कमाल है, ऐसे कौन करता है?
और ना पॉलिटिकल, पॉलिटिकल।
आपका, आपका पॉइंट क्या है? पॉइंट क्या है?
मेरा पॉइंट ये है कि इन्होंने बोला कि दस सालों में बीजेपी ने क्या किया है, ठीक है।
जी,
इनकी सरकार जो कांग्रेस की सरकार सत्तर सालों में रही है, सत्तर साल में बता दें क्या किया है युवाओं के लिए इन्होंने।
क्या किया, क्या किया, क्या किया? एक सेकंड, क्या पॉइंट है?
सर मैं ये कहना चाहता हूँ, राहुल गांधी जी सदन में आकर के उन्होंने जीसस की फोटो दिखाते हुए कहा कि जीसस ने एक बात कही थी, अगर कोई एक गाल पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, लेकिन हमें किताबों में पढ़ाया गया और ये कहा जाता है कि महात्मा गांधी जी ने अहिंसा परमो धर्म का कहते हुए ये कहा था कि कोई एक गाल आगे पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। तो राहुल गांधी जी सदन के अंदर झूठ बोल रहे थे या महात्मा गांधी जी झूठे थे?
गजब बेइज्जती है।
तो यार भाई साहब देखिए जाए debate बहुत ज़्यादा अमेजिंग रही, Audiance के सवाल भी उससे एक नंबर सवाल रहे हैं भाई। अच्छा ये कांग्रेस प्रवक्ता अपने उसमें क्या ही थे, उन्होंने कहा भाई राहुल गांधी ने ऐसा बोला कि पीएम खड़ा हो गया, अमित शाह खड़े हो गए, राजनाथ सिंह खड़े हो गए। भाई सीधी सीधी आप बात ये बताओ, मैं अगर आपको गाली दूंगा तो आप सामने से खड़े होकर जवाब दोगे कि नहीं दोगे? तो वही काम प्र-, प्रधानमंत्री ने भी किया। अब आप उसको अपनी जीत बता रहे हो कि हाँ मैंने ये खड़ा करवा दिया, तो वो गलत है। और बाकी उन मैडम को मुझे सवाल बहुत ज़्यादा वैलिड लगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। चलो ठीक है, मैं मान रहा हूँ मणिपुर में इन सब जगहों पे गलत हो रही हैं चीज़ें, लेकिन अगर आप महिलाओं की बात ही कर रहे हो तो हर जगह की महिलाओं की बात करो ना। आप राजस्थान में जहाँ आपका शासन है कांग्रेस का, वहाँ की भी बात करो, बंगाल में जहाँ टीएमसी की सरकार है वहाँ की भी बात करो, आप मणिपुर की भी बात करो, तब ये हमें बात वैलिड लगती है कि यहाँ आपने हर पॉइंट हर जगह की महिलाओं के बारे में बोला। अब आप केवल एक ही जगह पॉइंट आउट नहीं कर सकते हो चीज़ें। आपके यहाँ राजस्थान में किसी एमएलए ने पार्लियामेंट में बोल दिया कि हमें जो है उनके देखने से अच्छा बीजेपी वालों का हमें अपने गिरेबान में देखना चाहिए कि राजस्थान में क्या-क्या हो रहा है, तो आपने तो उन्हें अगले दिन ही फायर कर दिया भाई। तो ये कहाँ का आप उसमें चला रहे हो भाई सरकार? आप सरकार को नहीं पॉइंट आउट कर सकते इस बात पे, क्योंकि आप गलत हो इसमें भाई। लेकिन ये बात सोचने वाली बताओ, कांग्रेस जो इस बार 200 से ऊपर अपने सीट का इसे लोग विक्ट्री साइन दिखा रहे हैं, उसमें देखा जाए कांग्रेस केवल मात्र 99 सीट है, 100 सीट भी नहीं है, 100 का आंकड़ा भी इन्होंने नहीं छुपा है, 99 सीट है। 99 सीट पे उन्होंने देखा जाए हर जगह से इनका अलायंस ही जीता है। ये पर्टिकुलर अपना एज अ पार्टी नहीं जीते हैं कांग्रेस, ये अलायंस की वजह से जीते हैं। और अलायंस हम सबको पता है कितनी ज़्यादा सगी होती है, कितनी ज़्यादा चलती है। तो यार that's it for today video का। ऐसे और अमेजिंग debate सेशन के लिए आप हमें like comment share and subscribe कर सकते हैं। और अगला वीडियो में किस debate बनाओ आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए मिलता है आपसे अगले वीडियो में।